हाय गाइस, तो अभी अभी रिसेंटली दैनिक जागरण में एक आर्टिकल रिलीज़ हुआ है जिसमें ये बताया गया है कि GIC General Insurance Corporation of India की वैकेंसी निकलने वाली है। Notification 11th ऑफ मार्च को रिलीज़ करेंगे। तो चलिए कुछ इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता देता हूँ, इन केस अगर आप फिल करना चाहते हो और अप्लाई करना चाहते हो GIC में तो आप अप्लाई कर सकते हो। सबसे पहली चीज़, अगर मैं पोस्ट की बात करूँ तो आपकी Assistant Manager की पोस्ट होगी, स्केल 1 ऑफिसर की। अगर मैं टोटल पोस्ट की बात करूँ तो 44 पोस्ट पे वैकेंसी निकलेगी गाइस। तो आप फिल अगर करना चाहते हो तो कर सकते हो। Official Website का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन पे डाल दिया है। 11th ऑफ मार्च को notification निकलेगा। इसके अलावा अगर मैं एप्लीकेशन स्टार्ट डेट की बात करूँ कि किस दिन notification निकलेगा, तो जैसे कि मैंने आपको बताया है 11th ऑफ मार्च को notification निकलेगा। लास्ट डेट 29th ऑफ मार्च है, तो आप तब तक फिल कर सकते हो। अभी बस एक आर्टिकल या एडवर्टीजमेंट कह सकते हो आप, वो रिलीज़ हुआ है। Official notification website पे ही निकलेगा। अब अगर मैं आपसे बात करूँ एजुकेशनल एलिजिबिलिटी की या फिर एज एलिजिबिलिटी की, तो आपकी जो एज है वो 21 से 30, जैसे कि आरबीआई में होता है, चाहे सेबी में होता है, चाहे नाबार्ड में होता है, 21 से 30 का ब्रैकेट है। You should be between 21 to 30 to apply for this post. Apart from that अगर मैं एजुकेशनल एलिजिबिलिटी की बात करूँ तो सेम आरबीआई, सेबी और नाबार्ड की तरह ही है। बहुत बेसिक वाली चीज़ कि आप ग्रेजुएट होने चाहिए और आरबीआई में जैसे होता है आपका कि 60% होना चाहिए और 55 अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन में हो तो यहाँ पर एक स्लाइट डिफरेंस है, और वो स्लाइट डिफरेंस ये है कि आपको ग्रेजुएट होना है। आप अगर ग्रेजुएट हो तो चलेगा, लेकिन आपके 60% होने चाहिए अगर आप जनरल कैटेगरी या फिर ओबीसी से बिलोंग करते हो। लेकिन एससी और एसटी स्टूडेंट्स जो हैं वो 55% अगर लेकर आए हैं अपने ग्रेजुएशन में तो वो भी अप्लाई कर सकते हैं इस पर्टिकुलर वैकेंसी में। अगर अब मैं बात करूँ कि मोड ऑफ सिलेक्शन क्या होगा और सैलरी की, तो सबसे पहले मैं आपसे बात करना चाहूँगा मोड ऑफ सिलेक्शन। तो बेसिकली तीन तरीके से मैंने डिवाइड करा है। सबसे पहले आपका होगा रिटन एग्जामिनेशन जो कम्प्लीटली ऑनलाइन होगा। इसके बाद आपका होगा ग्रुप डिस्कशन और लास्ट में आपका होगा इंटरव्यू, राइट। तो इन तीन बेसिस पे आपका सिलेक्शन होगा, ये प्रोसीजर है। अगर मैं रिटन एग्जामिनेशन की बात करूँ दोस्तों, तो रिटन एग्जामिनेशन को मैंने तीन पार्ट्स में डिवाइड करा है।
जो पार्ट वन होगा उसमें आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपके जो डिसिप्लिन है उससे रिलेटेड। अगर आप, अगर अभी हमें पता नहीं है किस डिसिप्लिन में कितनी पोस्ट निकलेगी, लेकिन फॉर एग्जांपल अगर मैं कहता हूँ कि अगर आप लीगल है, लीगल की पोस्ट निकल रही है दो, तो अगर आप लीगल बैकग्राउंड से भरोगे तो you will be asked the questions related to the legal only. ठीक है, पार्ट वन ये हो गया। पार्ट टू में जैसे कि आपका आरबीआई में Phase 1 होता है, लगभग लगभग वैसा ही होगा। क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे quant, reasoning, English, GA, computer as well. ठीक है, यहाँ से आपसे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। और जो पार्ट थ्री है आपका, जो पार्ट थ्री होगा वो होगा English लैंग्वेज, जहाँ पे एसे, प्रेसी एंड कॉम्प्रिहेंशन आपसे पूछा जाएगा, जो आपको लिखना है। ऑब्वियसली ऑनलाइन होगा सारा का सारा। उसके बाद आपका होगा ग्रुप डिस्कशन एंड इंटरव्यू। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है सैलरी। काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर गवर्नमेंट जॉब की डिटेल्स तो आप बता रहे हो, सैलरी भी बताओ, because salary is something which you know grab the attention of all this job seekers. तो अगर मैं सैलरी की बात करूँ तो आपकी बेसिक सैलरी होगी 32,795, यह आपकी बेसिक सैलरी है। अगर मैं सीटीसी की बात करूँ तो आपकी सीटीसी होगी अप्रॉक्सीमेटली 65,000 पर मंथ। इस पर्टिकुलर वीडियो में दोस्तों इतना ही। फ्यूचर में जब notification रिलीज़ होगी तो डिटेल में बात करेंगे कि कितनी पोस्ट हैं किस चीज़ के लिए और क्या-क्या और एडिशनल उन्होंने इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करवाई है notification के लिए। तब तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, और आपके अगर कोई फ्रेंड है आपके अलावा जो अप्लाई करना चाहता है या आपके नोन में है जो इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहता है, इंटरेस्टेड है, तो उन लोगों को ज़रूर शेयर करिए ये video guys. Thank you so much, bye bye.